नमस्कार दोस्तों, आप सभी का jyotish urja में बहुत बहुत स्वागत है। आप सब लोगों को मैं आज एक नई चीज़ सिखाने वाली हूँ। आप लोगों ने कुंडली में सुना होगा कि बहुत सारे योग होते हैं जिनसे हमारी लाइफ जो है वो चलती है। अगर किसी के हाथ में बहुत अच्छे योग होते हैं तो उनकी लाइफ बहुत स्मूथ चलती है, परंतु अगर किसी के हाथ में बुरे योग होते हैं तो उनकी लाइफ को चलने में थोड़ी स्ट्रगल होती है, थोड़ी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है, परंतु रिज़ल्ट जो है वो बहुत कम मिलते हैं। आज हम हाथ की रेखाओं पर देखेंगे कि ऐसे योग कौन से होते हैं जिनसे हमारी लाइफ बहुत अच्छे तरीके से चल सकती है। बहुत सारे हाथ की रेखाओं पर योग होते हैं। मैं धीरे धीरे हर वीडियो में आपको ये बताने की कोशिश करूंगी कि कौन कौन से योग होते हैं। चलिए आज की वीडियो में हम जिस योग की बात करने वाले हैं उसका नाम है गजलक्ष्मीयोग। आप लोगों ने गज केसरी योग के बारे में सुना होगा कि गज केसरी योग कुंडली में पाया जाता है तो इसे बहुत अच्छा माना जाता है। वो भी हमारे हाथ की रेखाओं में देखा जा सकता है, परंतु आज हम यहाँ पर बात करेंगे गजलक्ष्मीयोग की। गजलक्ष्मीयोग को भी हम हाथ की रेखाओं में देख सकते हैं। चलिए देखते हैं कि गजलक्ष्मीयोग जो है वो कैसे बनता है। सबसे पहले जो हमारी मध्यमा उंगली के नीचे से जो रेखा निकलती है जिसे हम भाग्य रेखा बोलते हैं, अगर वो हमारे मणिबंध से स्टार्ट होकर इस प्रकार से जैसे मैं ड्रॉ कर रही हूँ सीधा शनि के पर्वत पर जाती है तो ये बहुत अच्छी एक रेखा मानी जाती है। इससे गजलक्ष्मीयोग का जो है वो निर्माण होता है। और साथ में दो चीज़ें और देखने वाली होती हैं। एक तो है सूर्य का पर्वत, जो यहाँ पर मैं आपको ड्रॉ करके बता रही हूँ, ये डेवलप होना चाहिए। गजलक्ष्मीयोग के लिए दो ही चीज़ों की ज़रूरत होती है। सबसे पहले है शनि के पर्वत पर मध्यमा के नीचे जो शनि का पर्वत बनता है उसके नीचे पूरे तरीके से इस प्रकार जैसे मैंने लाइन ड्रॉ की है उस प्रकार से भाग्य रेखा का पहुंचना। और दूसरा है सूर्य पर्वत। अगर सूर्य पर्वत अच्छा डेवलप है और उसके ऊपर एक रेखा है जिसे हम सूर्य रेखा बोलते हैं, अगर ये रेखा छोटी सी भी हो परंतु अच्छे तरीके से बनी हुई हो तो इसे गजलक्ष्मीयोग माना जाता है। ये योग बहुत ही एक अच्छा योग है। मानते हैं कि ऐसे व्यक्ति का जन्म अगर नॉर्मल फैमिली में भी होता है परंतु फिर भी वो अपने जीवन में एक ऐसी पोस्ट, ऐसी हायर अथॉरिटी को प्राप्त करता है जिससे उसका बहुत नाम होता है। परंतु इसमें एक कंडीशन है जो अप्लाई करना ज़रूरी है। ये जो कंडीशन है ये दोनों हाथों पे होना ज़रूरी है। जैसे कि मैंने बताया, ये रेखाएं जो यहाँ पर मैंने बताई हैं ये दोनों हाथों पर बननी ज़रूरी हैं। अगर एक हाथ पर ये बनती हैं तो इससे गजलक्ष्मीयोग जो है वो पूरा नहीं बनता, इससे उसके रिजल्ट्स फिफ्टी परसेंट तक रह जाते हैं। ऐसा माना जाता है कि जिन लोगों के हाथों में गजलक्ष्मीयोग बनता है वो बहुत धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं, परंतु उन्हें लाइफ में बहुत ज़्यादा मान सम्मान मिलता है, उनकी बहुत रिस्पेक्ट होती है, उनकी जो भी कामनाएं हैं वो इस जीवन में ज़रूर पूरी होती हैं। इसलिए इस योग को बहुत ही एक अच्छा योग माना जाता है।
जिन लोगों के हाथों में गजलक्ष्मीयोग होता है, माना जाता है कि उन व्यक्तियों की प्रसिद्धि मृत्यु के बाद तक भी रहती है, यानी कि उनको उनकी मृत्यु के बाद भी याद किया जाता है। इसलिए इस योग को सबसे अच्छा योग माना जाता है। गजलक्ष्मीयोग में एक चीज़ जो है वो बहुत ज़रूरी है देखनी कि सूर्य का जो पर्वत है और सूर्य की जो रेखा है उसके ऊपर कोई भी नेगेटिव साइंस नहीं होने चाहिए। ये नेगेटिव साइंस जो हैं वो मैंने अपनी पिछली कई वीडियोस में बताए हैं कि कौन-कौन से साइंस जो हैं वो नेगेटिव हो सकते हैं। इसलिए आप इसे ज़रूर देखें कि कोई भी नेगेटिव साइंस जो है वो दोनों पर्वतों के ऊपर, एक तो शनि का पर्वत, यहाँ पर मैं आपको ड्रॉ करके बता रही हूँ कि शनि का पर्वत कहाँ पर है। शनि का पर्वत अगर यहाँ पर इस प्रकार से ये जो शनि का पर्वत है इसके ऊपर कोई नेगेटिव साइंस ना हो, और सूर्य का पर्वत, ये जो मैंने पहले ड्रॉ किया हुआ है सूर्य का पर्वत, इस पर भी कोई नेगेटिव साइन ना हो, तो ही गजलक्ष्मीयोग बनता है। और जो रेखाएं हैं जिसे भाग्य रेखा मानते हैं उस पर भी कोई नेगेटिव साइंस ना हो और उन्हें कोई भी रेखा इस प्रकार से काटती ना हो। जैसे यहाँ पर मैं बता रही हूँ कि कोई भी रेखा कहीं से भी उन्हें काटती ना हो, तभी इस योग को पूरा माना जाएगा और ये अपने पूरे रिजल्ट दे पाएगा। इस प्रकार से गजलक्ष्मीयोग को पूरा माना जाएगा और ये अच्छे तरीके से अपने रिजल्ट देगा। चलिए दोस्तों, ये थी गजलक्ष्मीयोग के लिए एक वीडियो। अगर आपको ये अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। और बहुत सारे योग और हैं हाथों में जो देखने वाले होते हैं और जो अच्छे और बुरे रिजल्ट दे सकते हैं, तो आने वाली वीडियोस में वन बाय वन मैं सारे योगों के बारे में आपको बताऊंगी, ताकि आप अपने हाथ पर अच्छे तरीके से उन्हें देख सकें और जज कर सकें कि आपके हाथ में आपकी रेखाएं आपसे क्या कहती हैं।